हेलो गाइस, आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन होता क्या है और उसका इम्पैक्ट क्या होता है। सो आइए, एक मैंने आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, यह है बिग बाजार इन महाराष्ट्र, मैंने एग्जाम्पल लिया है। उनके तीन ब्रांचेस मैंने एज्यूम किया है, एक पुणे, मुंबई, नासिक। अगर इन तीनों का सेम जीएसटी नंबर है, जिन्हों का जीएसटी नंबर क्या है, सेम है, under same PAN, GST number भी सेम है, क्योंकि within one state you can take one number और you can take more than one number, ये आपके पास चॉइस है, करेक्ट ना। तो एज्यूम करो फर्स्ट चॉइस उन्होंने किसी भी ब्रांच के लिए विद इन स्टेट अलग नंबर, एक ही नंबर लिया है, तो इसमें जब ब्रांच ट्रांसफर होगा तो उस पर जीएसटी नहीं आएगा, उनको डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन नहीं माना जाएगा, क्योंकि जब डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन में गुड्स ट्रांसफर होते हैं तो उस पर जीएसटी आता है, even if it is without consideration. ऐसा अपन ने सप्लाई में पढ़ा है पैरा 2 में कि supply of good service between deemed distinct person even if it is without consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, उसको सप्लाई माना जाएगा। तो यहाँ पे ये जो ब्रांच ट्रांसफर हुआ है उस पर जीएसटी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि जीएसटी का नंबर उनका एक ही है। इमेजिन करो अनदर सिचुएशन, इन तीनों ब्रांच ने अलग जीएसटी नंबर लिया, पैन नंबर एक ही है, under same PAN they have taken 3 GST number. So within one state, let's say Maharashtra, you have got 3 GST number under same PAN. I repeat, PAN should be same, same PAN, 3 GST number. तो यहाँ पे उनको डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन माना जाएगा एंड यहाँ पे जो ब्रांच ट्रांसफर होगा वो पैरा 2 में फिट हो जाएगा and if it is in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस उस पे जीएसटी आएगा। तो ये है पहला part of deemed distinct person. को मैं तीन पार्ट में पढ़ाने वाला हूँ। ये था विद इन स्टेट, फिर लूंगा मैं आउटसाइड स्टेट एंड फिर लूंगा आउटसाइड इंडिया। तो ये तीन पार्ट में पढ़ेंगे। तो ये आपको लर्न करना है, सेम पैन, तीन ब्रांचेस, ये तीन एग्जाम्पल है, तीन से ज्यादा भी हो सकते हैं। तो अगर जीएसटी नंबर एक है तो उसमें जो ब्रांच ट्रांसफर होगा उस पर जीएसटी नहीं आएगा। Same pan with in state आपने अलग अलग नंबर्स लिए हैं तो उसमें जो ब्रांच ट्रांसफर होगा even if it is without consideration उस पर जीएसटी आएगा। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझा कि नहीं, आपको कमेंट में बताना है। तो सेकेंड सिचुएशन आपको एग्जाम में आ सकती है अनदर स्टेट। तो जब भी अगर आपका ब्रांच दूसरे स्टेट में है, अच्छा हर एक स्टेट में आपको अलग नंबर लेना ही पड़ता है, because GST का जो SGST part है वो उस स्टेट का रेवेन्यू है। तो if you open a office in every branch every state, तो हर एक स्टेट में आपको अलग नंबर लेना ही पड़ेगा, करेक्ट ना। तो मैंने मेरा ब्रांच दूसरे स्टेट में है, करेक्ट ना, सो अंडर सेम पैन उसका भी रजिस्ट्रेशन है, तो ये जो ब्रांच ट्रांसफर हुआ है इसको भी हम क्या बोलेंगे, डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम उसको, डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन बोलेंगे। या फिर दूसरे स्टेट में कोई एस्टेब्लिशमेंट है। Now what is establishment? Establishment का मतलब होता है आपका कोई ब्रांच है, आपका कोई रिप्रेजेंटेशन ऑफिस है, जिन्होंने वहां पे रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है, उसको भी अगर आपने ट्रांसफर किया, वो दूसरे स्टेट में है, तो उसको भी क्या माना जाएगा, डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन माना जाएगा एंड फिर उस पर GST आएगा। तो अनदर स्टेट में आपका ब्रांच रजिस्टर हो या एस्टेब्लिशमेंट हो, तो एस्टेब्लिशमेंट का मतलब क्या है, आपका कोई ब्रांच ऑफिस है वहां पे या रिप्रेजेंटेशन ऑफिस है। फॉर एग्जाम्पल मेरा बिजनेस महाराष्ट्र में है, मेरा बिहार में एक ब्रांच है जहां से खाली गुड्स सप्लाई होता है, बाकी कुछ भी एक्टिविटी नहीं होता है, तो उसको हम मानेंगे एस्टेब्लिशमेंट। उसको क्या मानेंगे हम, एस्टेब्लिशमेंट मानेंगे। तीसरा एग्जाम्पल हो सकता है एस्टेब्लिशमेंट आउटसाइड इंडिया। एग्जाम्पल देता हूं, आपका एक कंपनी एक इंडिया में है एंड दूसरा यूएस में आपका एक ब्रांच है। अगर उस ब्रांच ने यूएस लॉ के अंडर अगर रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है, okay, there is no separate registration. Establishment का मतलब ये है कि वहां पर रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, ध्यान में रखना। What is establishment? No registration. तो यूएस में आपका ऑफिस है, आपने यूएस लॉ के तहत वहां पर रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है, तो उसको मानेंगे डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन, उसको बोलते हैं एस्टेब्लिशमेंट आउटसाइड इंडिया, ठीक है। एंड सपोज यूएस लॉ में आपने वहां पे अलग से रजिस्ट्रेशन लिया है, कंपनी अपनी है, होल्डिंग एंड सब्सिडरी, बट उसका यूएस लॉ में अलग से रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो उसको एस्टेब्लिशमेंट ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन नहीं माना जाएगा। तो इंडिया के बाहर दो सिचुएशन बन सकती है, आपका जो ब्रांच है उसका उस लॉ में रजिस्ट्रेशन है तो डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन नहीं होगा। अगर उस कंट्री में अलग से रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है तो उसको बोलते हैं मेरे लिए एस्टेब्लिशमेंट ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन, ठीक है। तो वहां पे जब सप्लाई होगा तो वो माना जाएगा एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस, करेक्ट ना? क्योंकि एक्सपोर्ट में देखो कंडीशन है एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस में कि आप जिस बंदे को वहां पे सप्लाई कर रहे हो वो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन नहीं होना चाहिए, ओके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, DDP और एक्सपोर्ट का बहुत गहरा संबंध है। तो अगर मैं मेरे ही ब्रांच को इंडिया के बाहर सप्लाई कर रहा हूँ तो उसको एक्सपोर्ट कब मानेंगे? अगर उन्होंने वहां पे यूएस में अगर रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है तो उसको एक्सपोर्ट माना जाएगा। लेकिन अगर उन्होंने एक्सपोर्ट में अलग से रजिस्ट्रेशन लिया है, they are not DDP and फिर वो एक्सपोर्ट के कंडीशन से बाहर हो जाएगा, उसको एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा, एक्सपोर्ट के बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। So in all guys DDP के तीन सिचुएशन है। एक, within state more than one number, दूसरा दो स्टेट में आपने दो नंबर लिए हैं या दूसरे स्टेट में आपका एस्टेब्लिशमेंट है, एंड तीसरा you got establishment outside India. तो यहाँ पे जब भी ब्रांच ट्रांसफर होगा गुड्स का तो उस पर GST आएगा। तो गाइस ये था एक छोटा सा concept of deemed distinct person. मैंने कोशिश की है कि इजी से इजी लैंग्वेज में आपके पास मैं कॉन्सेप्ट पहुंचा दूं। If you have any question आप मैसेज कर सकते हैं, या if you have still any queries regarding concept आप मैसेज कर सकते हैं। एंड video कैसा लगा आपको जरूर बताना, and if you want any other concept तो जरूर मैसेज करना, डेफिनेटली मैं कोशिश करूंगा उस पर video बनाने की। Thank you so much and bye bye. And अगर video अच्छा लगा तो हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करना और video को लाइक करना तो मत भूलना। Thank you and bye bye.